Namskar, astrology pro channel में मैं दीपक लोहनी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार क्रूर ग्रह ऊर्जा, साहस, योद्धा, पराक्रम, छोटे भाई बहनों, फौज, पैरामिलिट्री फोर्स आदि के कारक ग्रह मंगल का फिर से राशि परिवर्तन होने जा रहा है। यह मेष राशि से निकलकर शुक्र की अधिपति वाली राशि वृषभ राशि में गोचर करने जा रहे हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में लाल ग्रह को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। मंगल ग्रह को शक्तिशाली और अग्नि तत्व का ग्रह माना जाता है। मंगल देव ही किसी व्यक्ति को मानसिक रूप से सक्रिय, शारीरिक रूप से बलवान, दृढ़ निश्चयी और महत्वाकांक्षी बनाते हैं। इनके शुभ प्रभाव जातक की पर्सनालिटी को आकर्षक, नेतृत्व क्षमता और साहस में बढ़ोतरी करते हैं। ऐसे में अब यही मंगल 22 फरवरी 2021 को सोमवार की सुबह पांच बजकर दो मिनट पर मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे, जिससे मंगल के वृषभ राशि में गोचर से सभी राशियों पर किसी न किसी प्रकार से असर पड़ेगा। तो आइए जानते हैं मंगल के इस गोचर से आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है। उससे पहले अगर कोई दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो चलिए चलते हैं कार्यक्रम की ओर और बात करते हैं मेष राशि। आपकी राशि के लिए मंगल ग्रह प्रथम और अष्टम भाव के स्वामी होते हैं। वृषभ राशि में इस गोचर के दौरान वह आपके दूसरे भाव में प्रवेश करेंगे। दूसरा भाव यानी धन, कुटुंब, प्रारंभिक शिक्षा, बाल्यकाल, वाणी आदि का कारक होता है। ऐसे में इस अवधि के दौरान मंगल का गोचर बेहद सोच समझकर और बुद्धिमानी से अपने शब्दों का चयन करने में आपको सक्षम बनाएगा, जिससे आपके व्यक्तित्व और पेशेवर क्षेत्रों में अनावश्यक की बहस और बहस से खुद को दूर रख सकेंगे। हालांकि गोचर की इस अवधि के दौरान आपकी मां की सेहत और स्वास्थ्य में हानि दे सकता है, जिसके चलते आपके मानसिक तनाव और चिंताओं में वृद्धि होगी। मंगल का दूसरे भाव पर उपस्थित होना जमीन से जुड़े मामलों में हानि पहुंचा सकता है, इसलिए किसी प्रकार की भी प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने अभी इस बीच में परहेज करना होगा, वह आपके लिए उचित नहीं होगा। कार्य क्षेत्र में आपको अपने संसाधनों का उचित उपयोग करने व अपनी कार्य क्षमता और उत्पादकों को बढ़ाते हुए पूर्व से निलंबित पड़ी परियोजनाओं को पूरा करने में मदद करेगी। आप इस दौरान धन अर्जित करने वाली परियोजनाओं में भी निवेश करने का फैसला ले सकते हैं। इस गोचर के दौरान आप किसी से कर्ज लेने या देने से परहेज करें। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो यह विद्यार्थी वर्ग के लिए बहुत ही अनुकूल समय रहेगा। बात करते हैं वृषभ राशि। मंगल का यह गोचर आपके ही भाव में होने जा रहा है। ज्योतिष के अनुसार लग्न भाव जातक के व्यक्तित्व और स्वभाव का प्रतिनिधित्व करता है। वृषभ राशि के जातकों के लिए मंगल देव सातवें और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। ये भाव क्रमशः व्यय और हानि व शादी और साझेदारी को दर्शाती है। ऐसे में यह गोचर आपको अधिक मजबूत और प्रखर आत्मविश्वास बनने में मदद करेगा, जिसके चलते इस गोचर के दौरान आप ऊर्जा, उत्साह और दृढ़ संकल्प से भरपूर दिखाई देंगे। आप अपने सभी कार्यों में प्रभावी रूप से कार्य करने में सक्षम रहेंगे। इस गोचर के दौरान आपके विरोधी और शत्रु सक्रिय रहेंगे, परंतु आपकी प्रतिस्पर्धा की भावना आपको इस दौरान उन सब पर विजय प्राप्त करने में मदद करेगी, जिससे कार्यस्थल पर आपका विकास और आय में वृद्धि होगी। नौकरी पेशा जातकों के लिए अधिक वेतन के साथ कुछ अन्य संगठनों के लिए काम करने का अच्छा अवसर मिल सकता है। बात करते हैं मिथुन राशि। मंगल का गोचर आपकी राशि से बारहवें भाव पर होगा। यह भाव हानि और खर्चों का प्रतिनिधित्व करता है। मंगल आपके छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। ग्यारहवां भाव आय और लाभ, जबकि छठा भाव रोग, ऋण और शत्रुओं के विषय की जानकारी देता है। ऐसे में मंगल का यह गोचर आपके अनुकूल रहने वाला है। खास तौर पर विदेश जाने के लिए इच्छुक या विदेशी संगठनों से जुड़े जातकों के लिए इस दौरान इच्छानुसार अच्छे फलों की प्राप्ति होगी। इस गोचर के दौरान पदोन्नति और आय में वृद्धि के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं। सेहत के लिहाज से आपके छठे भाव के स्वामी मंगल द्वादश भाव में मौजूद होंगे, जिसके चलते आपको कुछ अनिद्रा की समस्या आ सकती है। इसकी वजह से आपकी सेहत पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा। इस गोचर के दौरान वह सप्तम भाव को भी अपनी अष्टम दृष्टि से देखेंगे, तो जिसके चलते आपके साथी साझेदारी के साथ दाम्पत्य जीवन में कुछ विवाद उत्पन्न हो सकता है। छोटे भाई बहनों का भरपूर साथ देखने को मिलेगा। कार्य क्षेत्र में नई चीजों पर निवेश करना कुछ हानिकारक हो सकता है। इस समय में ऐसे किसी नए निवेश से बचें।
बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए मंगल ग्रह योग कारक ग्रह होते हैं। इस गोचर काल के दौरान वह आपकी राशि से ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे। ग्यारहवा भाव यानी आय और लाभ को दर्शाता है। वहीं मंगल आपके पंचम और दसम भाव के स्वामी है। पांचवा भाव यानी संतान का भाव और दसम भाव यानी करियर का भाव होता है। ऐसे में यह गोचर आपको अति शुभ परिणाम देगा। इस दौरान आप अपने विचारों और सुझावों को लेकर स्पष्ट होंगे, जिससे इस बीच में आपको अपनी इच्छा अनुसार फलों की प्राप्ति होती दिखाई दे रही है। इस गोचर काल के परिणाम स्वरूप आप में अधिक ऊर्जा दिखाई देगी, जिससे आपके कार्य क्षेत्र में अधिक संगठित होते हुए विकास, उन्नति और आर्थिक सुरक्षा अर्जित करने में सफल रहेंगे। व्यापारी जातकों के लिए यह समय उत्तम रहेगा। आपके व्यवसाय में अचानक से धन लाभ की स्थिति बनती दिखाई दे रही है। इस दौरान की गई यात्राएं आपके लिए शुभ होंगी। वहीं खेल कूद और प्रतियोगिताओं से जुड़ी गतिविधियों में भाग ले रहे जातकों के लिए यह गोचर बहुत उत्तम परिणाम लेकर आएगा। बात करते हैं सिंह राशि। मंगल ग्रह का यह गोचर आपके दसम भाव में होने जा रहा है। दसम भाव यानी कर्म का भाव, जो आपके करियर एवं व्यवसाय को बताता है। मंगल ग्रह वैसे भी सिंह राशि के जातकों के लिए योग कारक ग्रह माने जाते हैं। इस गोचर काल के दौरान वह आपकी राशि में दिग्बली अवस्था में होंगे। इससे आपको जीवन में विभिन्न क्षेत्रों में उन्नति करने के अवसर प्राप्त होंगे। आपके स्वभाव में आत्मविश्वास, साहस और पराक्रम में भी वृद्धि इस गोचर के दौरान होगी। इसके साथ साथ आपको इच्छानुसार फलों की प्राप्ति भी देखने को मिलेगी। यह समय आपके किसी नए व्यवसाय के शुरुआत के लिए बहुत अनुकूल रहेगा। मंगल ग्रह आपके चौथे और नौवें भाव के स्वामी होते हैं। चौथा भाव माँ, सुख सुविधाओं आदि को दर्शाता है और नवम भाव भाग्य धर्म को दर्शाता है। ऐसे में यह गोचर कार्य क्षेत्र में आपको अनुकूल परिणामों को देगा। इस गोचर काल के दौरान आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत रहेगी। बात करते हैं कन्या राशि। मंगल ग्रह आपकी राशि से नवम भाव में गोचर करेंगे। कुंडली का यह भाव भाग्य और धर्म को दर्शाता है। साथ ही मंगल आपके तीसरे और आठवें भाव के स्वामी है। तीसरा भाव पराक्रम छोटे भाई बहनों तथा अष्टम भाव जीवन में होने वाली आकस्मिक घटनाओं, दुर्घटना, गूढ़ विज्ञान, रहस्य आदि के बारे में बताता है। ऐसे में इस गोचर के परिणाम स्वरूप आपका रुझान धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविधियों की ओर रहेगा। हालांकि मंगल बीच बीच में आपको अपनी राय और निर्णय को लेकर अत्यधिक कठोर भी बना सकता है। इसकी वजह से आपका दूसरों से लड़ाई झगड़े की स्थिति भी बनती दिखाई दे रही है। इस गोचर की अवधि में आपको किसी भी तरह के कानूनी पचड़ों से भी आप खुद को दूर रखना होगा, यही आपके लिए बेहतर होगा। निजी जीवन में पिता के साथ मतभेद होने से आपका पारिवारिक वातावरण जो है वह कुछ अशांत रह सकता है। इस गोचर काल की अवधि में आपको यात्राओं से बचना है। बात करते हैं तुला राशि। मंगल ग्रह का यह गोचर आपकी राशि से अष्टम भाव पर होगा। कुंडली का अष्टम भाव आकस्मिक चीजों के विषय को तथा दुर्घटना, गूढ़ रहस्य आदि को दर्शाता है। मंगल ग्रह आपके दूसरे और सातवें भाव के स्वामी होते हैं। दूसरा भाव धन और कुटुंब को दर्शाता है, जबकि सातवां भाव दाम्पत्य और साझेदारी को दर्शाता है। ऐसे में मंगल का यह गोचर वैवाहिक जातकों के लिए जीवन साथी के खराब सेहत के कारण मानसिक तनाव दे सकता है। साथ ही आप दोनों के बीच धन को लेकर कुछ गलतफहमी भी हो सकती है। कार्य क्षेत्र में भी आपको गुप्त शत्रुओं से सचेत रहने की आवश्यकता है, क्योंकि यह भी आशंका बन रही है कि आपके पीठ पीछे आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। मंगल का यह गोचर नौकरी पेशा जातकों को अपने कार्य क्षेत्र में परिवर्तन के लिए प्रोत्साहित करेगी। स्वास्थ्य जीवन के हिसाब से इस गोचर काल की अवधि में आपको पहले से ज्यादा सचेत रहने की आवश्यकता होगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि। मंगल आपके सप्तम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। दूसरी ओर यह आपके पहले और छठे भाव के स्वामी होते हैं। कुंडली का पहला भाव जातक के स्वभाव एवं व्यक्तित्व यानी अपने खुद के बारे में बताता है, जबकि छठा भाव बीमारियों, दुश्मनों और ऋण के बारे में बताता है। ऐसे में इस गोचर के प्रभाव से वृश्चिक राशि के जातकों का निजी जीवन अधिक प्रभावित रहेगा। वैवाहिक जातकों को इस गोचर काल के दौरान कई प्रकार के उतार चढ़ावों से दो चार होना पड़ेगा। वहीं विवाह बंधन में बंधने की सोच रहे जातकों के लिए यह समय उत्तम रहने वाला है। कार्य क्षेत्र के लिए यह समय बेहतर रहेगा, क्योंकि इस दौरान आप उत्साह के साथ हर स्थिति का डटकर सामना करते हुए पूर्व के कठिन से कठिन निलंबित पड़े कार्यों को सफलतापूर्वक पूरा कर सकेंगे। यूं तो स्वास्थ्य के लिहाज से यह समय सामान्य से बेहतर रहेगा। बात करते हैं धनु राशि। मंगल आपके पांचवें भाव यानी संतान और विद्या भाव और बारहवें भाव खर्च और नुकसान के भाव के स्वामी होते हैं। मंगल का यह गोचर आपकी कुंडली के छठे भाव में होने जा रहा है। यह भाव ऋण, बीमारी और शत्रुओं के बारे में बताता है। इसके परिणाम स्वरूप आप हर बाधा और समस्या का सामना इस समय साहस के साथ करते दिखाई देंगे। आप अपने विरोधियों पर हावी होते हुए उन पर विजय भी प्राप्त करेंगे।
हालांकि मंगल का यह गोचर आपके ऊपर कार्यों का अधिक बोझ डाल सकता है, जिसके चलते कार्यस्थल पर अपने सहकर्मियों के साथ विवाद होने की भी स्थिति बनेगी। जो नौकरी पेशा जातक अपनी नौकरी का बदलाव चाह रहे थे, उनके लिए यह समय अनुकूल रहेगा। आर्थिक जीवन में कुछ समस्या उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर गोचर करते हुए मंगल अपनी जो सप्तम दृष्टि है वो बारहवें भाव पर डालेंगे, जिससे आपके खर्चों में अचानक कुछ वृद्धि देखने को मिलेगी। बात करते हैं मकर राशि। मंगल ग्रह आपकी कुंडली में चौथे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। चौथा भाव यानी मां और खुशी का कारक और ग्यारहवां भाव आय और लाभ के बारे में बताता है। मंगल का जो यह गोचर होने जा रहा है वह आपकी राशि के पंचम भाव पर होने जा रहा है। यह भाव बच्चों और शिक्षा के बारे में जानकारी देता है। दाम्पत्य जातकों को भी अपने संतान पक्ष की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति हो सकती है। विद्यार्थी जातकों के लिए यह गोचर बहुत ही शुभ परिणाम लेकर आएगा। काल पुरुष कुंडली के अनुसार मंगलदेव आपकी ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल के दौरान वह खुद के ही भाव को अपनी दृष्टि से देखेंगे, जिससे आपके धन लाभ के जबरदस्त योग बनते दिखाई दे रहे हैं। जो जमीन से जुड़े संबंधित कार्यों को कर रहे हैं उन जातकों को भी उत्तम परिणामों की प्राप्ति होगी। अगर कोई जातक कोई संपत्ति बेचने या खरीदने की सोच रहा था, यह समय उसके लिए बहुत ही अनुकूल रहेगा। बात करते हैं कुंभ राशि। मंगल इस समय आपकी राशि के चौथे भाव में गोचर करेंगे। यह भाव आपकी खुशी और माता के बारे में बताता है। कुंभ राशि के जातकों के लिए मंगल तीसरे और दसम भाव के स्वामी होते हैं। ज्योतिष में तीसरे भाव को छोटे भाई बहनों और साहस का भाव, जबकि दसवें भाव से करियर और पेशेवर जीवन को देखा जाता है। गोचर की इस अवधि के दौरान आपकी मां के लिए अधिक अनुकूल होगी। साथ ही इस गोचर के दौरान आपकी मां या मातृ पक्ष से किसी उत्तम लाभ की प्राप्ति होने के योग बनते दिखाई दे रहे हैं। मंगल देव आपके चौथे भाव में गोचर करते हुए अपनी चौथी दृष्टि से सप्तम भाव को भी देखेंगे। यह दाम्पत्य का भाव है, तो इससे दाम्पत्य जीवन को कुछ प्रभाव पड़ सकता है। आपका अपने साथी के साथ कुछ विवाद हो सकता है। इस बीच में कार्य क्षेत्र में कुछ कार्य का भी अतिरिक्त भार हो सकता है। इस गोचर काल के दौरान समाज में प्रतिष्ठा में वृद्धि भी देखने को मिलेगी।
बात करते हैं मीन राशि। मंगल आपकी राशि के तीसरे भाव में गोचर करेंगे। यह भाव साहस और भाई बहनों का प्रतिनिधित्व करता है। दूसरी ओर यह आपके दूसरे भाव और नौवे भाव के स्वामी होते हैं। कुंडली का दूसरा भाव धन और परिवार के विषय में तथा नवम भाव भाग्य और धर्म को दर्शाता है। ऐसे में यह गोचर आपके लिए भाग्य का साल लेकर आएगी। आप इस दौरान ऊर्जावान रहेंगे और हर कार्य में अपनी योग्यता और कार्य क्षमता के साथ पूरा करते हुए उससे अच्छे लाभ अर्जित करेंगे, जिससे आपको धन का भी लाभ होगा। आपको इस गोचर काल के दौरान सुख सुविधाओं का लाभ उठाने का भी अवसर मिलेगा। आपकी मेहनत आपको कोई सुंदर उपहार या उपाधि दिलाते हुए आपके आत्मविश्वास और साहस में वृद्धि करेगा। सेहत के लिहाज से यह गोचर आपके सहन शक्ति और ऊर्जा में वृद्धि करेगा। पारिवारिक जीवन में आपका अपने भाई बहनों से किसी बात को लेकर टकराव की स्थिति हो सकती है। तो यह था मंगल ग्रह के जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है, उसका बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आया होगा। जो दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।